लोग सभाद चुनाव में भाजपा को यूपी महराश्रा जैसे राज्यों में बड़ा नुकसान उठाना पड़ा इसके पीछे इन चर्चाओं की वज़ा माना गया था जिनमें विपक्ष ने आरोप लगाया कि भाजपा फिर से लोटी तो वह समविधान बतल देगी और आरक्षड को समाप्त कर देगी इस बीच विपक्ष ने एक बार फिर से आरक्षड के मामले को उठाना शुरू कर दिया है और जातिकत कोटे को 50 फीसिदी से ज्यादा किये जाने की मांग कर दी है फिलाल इंदरा साहनी केस में सुप्रीम कोट में एतिहासिक फैसले की चलते जातिकत आरक्षड में 50 फीसिदी की सीमा लागू होती है कॉंग्रेस ने पिछले दिनों इस लिमिट को खत्म करने की मांग की अब शहरत पवार ने भी ऐसी ही मांग की और अब इसे समर्थन देते हैं इस तरह उन्होंने संकेत दिया कि महराश्टा के असेंबली इलेक्षन में आरक्षड की लिमिट पार करने का मुद्दा गुझेगा पहले ही राज में मराठा कोटे और OBC आरक्षड को लेकर तकरार जारी है तो वहीं राजी सरकार मराठाओं को OBC सर्टिफिकेट जारी कर रही है वहीं OBC वर्ग का कहना है कि मराठा आरक्षड देना है तो उनकी लिमिट से अलग दिया जाए इस तरह 50 फीसिदी लिमिट को तोड़ने की मांग उठ रही है आपको बता दें कि EWS कोटे को मिलाकर सभी राज्यों में कम से कम 60 फीसिदी आरक्षड पहुँच चुका है बिहार में तो यारक्षड 75 फीसिदी तक पहुँच चुका है जिस पर हाई कोट से रोक लगी थी और अब सुप्रीम कोट से राहत नहीं मिली इसी बीच कॉंग्रे समय द्विपक्ष ने संकेत दिया कि आरक्षड का मामला फिर से गुचेगा शरत पवार ने सुमवार को कहा कि यदि कोईंदर सरकार 50 फीसिदी लिमिट खत्म करने के लिए बिल लाती है तो महराश्ट के सभी दल उसका साथ देंगे उन्होंने कहा कि केंदर सरकार के पास ही ये पावर है कि वो 50 फीसिदी के लिमिट को समाप्त कर पाए यदि मूदी सरकार महराश्ट समुदाय को आरक्षड दे तो हम उसका समर्तन अवश्य करेंगे इसके अलावा उन्होंने महराश्ट सरकार पर भी दवाब बनाते हुए कहा कि उन्हें OBC और मराठा अरक्षड को लेकर सभी दलों की मीटिंग बुलानी चाहिए उन्होंने कहा कि इस मीटिंग में विपक्ष के सभी दल मौजूद रहे पवार ने कहा कि चीफ मिनिस्टर को मराठा कोटे के लिए अंदोलन कर रहे मनोज जारंग पाटिल और चगन बुझबल जैसे OBC नेताओं को जरूर बुलाना चाहिए हमें इस मीटिंग में आरक्षड के मसले पर समधहन को लेकर चर्चा करनी चाहिए उन्होंने कहा कि ये समस्या है कि जब भी आरक्षड 50 फीसीदी पार करता है तो उसे सुप्रीम कोट की 50 फीसीदी वाले लिमिट लागू हो जाती है इसलिए केंदर सरकार ही इस मामले में कुछ कर सकती है ऐसे ये अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूस वाल इंडिया